हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो में हम एक नया टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं, that is Inductance. Inductance का इलेक्ट्रॉनिक्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है और ख़ास करके कम्युनिकेशन सिस्टम्स वगैरह में जो और ऑल्टरनेटिंग करंट्स में भी हम इसके बारे में थोड़ा डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। तो चलो Inductance को समझते हैं। स्टूडेंट्स, ये जो मैंने डायग्राम बोर्ड पर ड्रॉ किया है उसको ज़रा आप देखो। हमने एकदम ये चैप्टर के स्टार्टिंग में, अ, फैराडे के तीन एक्सपेरिमेंट स्टडी किए थे, जिसमें से तीसरा एक्सपेरिमेंट जो है वो ये था। देखो कैसा है, तो एक कॉइल है हमारे पास सी वन और दूसरा कॉइल है सी टू। सी वन के साथ हमने गैल्वेनोमीटर कनेक्ट किया है, सी टू के साथ हमने एक, अ, स्विच लगाया है और एक सेल भी है, बैटरी भी है। तो जब हम ये स्विच ऑन करते हैं, यानी कि हम जब स्विच को क्लोज करते हैं तो करंट फ्लो होता है इस कॉइल में से, और इस कॉइल में से जब करंट फ्लो होता है उस समय खाली यहाँ पर एक मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक होता है इस कॉइल के साथ और हमें गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन दिखता है। एक बार करंट स्टडी हो जाता है, बाद में हमको ये डिफ्लेक्शन दिखता नहीं है। ये जरा याद करो, मैंने मेरे सबसे पहले वीडियो में ये कंसेप्ट एक्सप्लेन किया था। बाद में जब हम स्विच को वापस ऑफ कर देते हैं, करंट ऑफ कर देते हैं, तब फिर से हमें यहाँ गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन होता मिल-, देखने को मिलता है। एक्चुअली स्टूडेंट्स होता क्या है, तो देखो आप ये समझो कि किसी भी, अ, फ्लक्स में, किसी भी कॉइल में जब करंट फ्लो होता है, देखो अगर ये कॉइल है और यहाँ पर कोई सोर्स है जिसमें से करंट फ्लो होता है, दूसरा भी एक कॉइल है यहाँ पर, ये दूसरे कॉइल में जब करंट फ्लो होता है, करंट इसमें फ्लो होता है तो जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है वो मैग्नेटिक फील्ड जो है उसकी वजह से फ्लक्स लिंक होता है ये दूसरी कॉइल में। ये हमारी कॉइल सी वन है, ये कॉइल सी टू है, तो सी टू में करंट होने की वजह से सी वन के साथ फ्लक्स लिंक होता है। ये फ्लक्स को हम डिनोट करेंगे फाई बी और ये करंट है आई। तो यहाँ पर इसमें एक्चुअली क्या होता है कि जब हम स्विच को क्लोज करते हैं, यानी कि करंट ऑन करते हैं, उसके पहले करंट जीरो था, बाद में मान लो टेन एम्पियर्स का करंट फ्लो होता है, तो करंट को जीरो से टेन एम्पियर जब जाता है तो करंट चेंज हो रहा है। जीरो से डायरेक्ट टेन एम्पियर थोड़ी जाएगा, जीरो एम्पियर से one ampere, two ampere, three ampere से बढ़ते बढ़ते टेन एम्पियर तक जाएगा। तो वो जो फेज है जब करंट चेंज होता है उस समय ये फ्लक्स भी चेंज होता है और उसके वजह से ये सी वन में करंट इंड्यूस होता है। याद रखो बच्चों, सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड होना काफ़ी नहीं है, मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो फ्लक्स प्रोड्यूस होता है वो फ्लक्स का होना भी काफ़ी नहीं है, फ्लक्स का चेंज होते रहना जरूरी है। तो फ्लक्स का चेंज होना जरूरी है। तो जब करंट जीरो से टेन एम्पियर तक जाता है तो फ्लक्स चेंज होता है और फ्लक्स चेंज होने की वजह से हमें करंट मिलता है, इंड्यूस्ड करंट बोलते हैं उस करंट को। बाद में जब हम स्विच को ओपन कर देते हैं, यानी कि करंट ऑफ कर देते हैं, तब टेन एम्पियर से जीरो एम्पियर तक करंट ड्रॉप होता है, तब भी फ्लक्स चेंज होता है और उस फ्लक्स के चेंज होने की वजह से हमें फिर से रिवर्स डायरेक्शन में करंट मिलेगा। तो एक कॉइल में करंट प्रोड्यूस होने की वजह से यहाँ पर फ्लक्स चेंज होता है दूसरे कॉइल में, और ये फ्लक्स जो है करंट के ऊपर डिपेंड करेगा। करंट बढ़ेगा तो फ्लक्स बढ़ेगा, करंट कम होगा तो फ्लक्स कम होगा, यानी कि flux is proportional to the current. ये एक बात है। अब दूसरी बात बच्चों, अगर मान लो कॉइल में एन टर्न्स है, अभी यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया था सिंगल टर्न वाला कॉइल ड्रॉ किया था, लेकिन ये कॉइल में एन टर्न्स है, तो हर एक टर्न जो है, every turn contributes to the EMF, और उसके वजह से हमें जो टोटल फ्लक्स मिलेगा वो हम लिखेंगे N phi B, and that is also proportional to I. Total flux is also proportional to I. Now, if I want to write this as equal to, then d phi b is equal to, I will have to write some constant multiplied by I. This constant of proportionality is called as inductance. And if I take I to the left hand side, then I will have inductance is equal to N phi B. What is N phi B? Total flux divided by I current. तो अगर मुझे Inductance का डायमेंशनल फॉर्मूला चाहिए तो क्या होगा? It will be dimensional formula of flux divided by the dimensional formula of current. तो हमको आंसर मिलेगा M one L two T minus two A minus two. तो students, inductance is nothing else but total flux upon current, and this, uh, its dimensional formula is M1 L2 T minus 2 A minus 2. Inductance is a scalar quantity and its unit is Henry, also denoted by H, after the scientist Joseph Henry. Joseph Henry नाम के साइंटिस्ट ने, अ, यूएसए में, अ, Electromagnetic Induction के बारे में स्टडी किया था। मजे की बात यह है कि इंग्लैंड में, अ, माइकल फैराडे, उसने भी Electromagnetic Induction को स्टडी किया था, और यूएसए में जोसेफ हेनरी ने अपने तरीके से Electromagnetic Induction स्टडी किया था। तो उसको ऑनर करने के लिए Inductance का यूनिट हम हेनरी एच ऐसे लिखते हैं। अब स्टूडेंट्स देखो, यहाँ पर एक और बात आपको ध्यान रखनी है कि अगर मैं यहाँ पर दोनों साइड डेरिवेटिव करता हूँ तो मुझे मिलेगा d phi B by d t is equal to some constant multiplied by d I by d t.
This is the rate of change of flux and this is the rate of change of current. So you can understand that the rate of change of flux is directly proportional to the rate of change of current. जितनी तेजी से करंट चेंज होगा उतनी तेजी से फ्लक्स चेंज होगा, और फ्लक्स चेंज होगा तो दूसरे कॉइल के अंदर भी करंट इंड्यूस होगा। तो ये Inductance के बारे में हमने पढ़ा। हमें आगे कंटिन्यू करना है, हमें पढ़ना है म्यूचुअल Inductance के बारे में एंड सेल्फ Inductance के बारे में। इस दो तरीके के Inductance को हमें स्टडी करना है। Let us go ahead with mutual Inductance. तो स्टूडेंट्स चलो हम आगे बढ़ते हैं कि जैसे हमने अभी देखा था कि Inductance जो है वो करंट के ऊपर डिपेंड करता है। याद रखो Inductance जो है वो काफ़ी हद तक हमने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में जो कैपेसिटेंस को पढ़ा था उसके जैसा ही कंसेप्ट है। जैसे कैपेसिटेंस एक डिवाइस है जो हमारे इलेक्ट्रिसिटी में काफ़ी सारे तरीके से इलेक्ट्रॉनिक्स में यूजफुल होता है, वैसे Inductance भी एक इंडक्टर, कैपेसिटर इंडक्टर, कैपेसिटर एक डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को स्टोर करता है, वैसे ही इंडक्टर भी एक डिवाइस है जो मैग्नेटिक एनर्जी को स्टोर करता है, एनर्जी को मैग्नेटिक फील्ड में स्टोर करता है वो। तो जैसे कैपेसिटर दो चीज़ों पर डिपेंड करता था, याद करो हमने कैपेसिटर का फॉर्मूला स्टडी किया था, C is equal to epsilon naught D by A। तो D जो है दो प्लेट्स के बीच का डिस्टेंस हुआ करता था और A जो है वो प्लेट का एरिया होता था, तो वो एक तरह से प्लेट की ज्योमेट्री पर डिपेंड करता था। वैसे ही यहाँ पर हमारा Inductance जो है वो भी कॉइल की ज्योमेट्री, उसके शेप पर डिपेंड करता है, एक बात। और दूसरी बात मटेरियल पे भी डिपेंड करता है। कैपेसिटर में भी वैसा था, कैपेसिटर में दो प्लेट्स के बीच में हमने कौन सा डाई इलेक्ट्रिक मटेरियल इंट्रोड्यूस किया है उसके बेसिस पर हमारा कैपेसिटर चेंज होता था। वैसे ही हमारा इंडक्टर भी जो है हमने कौन सा मटेरियल यूज़ किया है उसके बेसिस पर Inductance की वैल्यू चेंज होती है। चलो हम अभी म्यूचुअल Inductance को आगे बढ़ाते हैं। Let us go ahead with the concept of mutual Inductance, usually denoted by M. Ultimately ये भी Inductance है तो म्यूचुअल Inductance का यूनिट भी बच्चों हेनरी ही होगा, हेनरी। चलो म्यूचुअल Inductance को समझते हैं। देखो हमारे पास यहाँ पर दो कॉइल्स है, सोलेनॉइड्स है, इनके लेंथ है, ये सोलेनॉइड्स को हम डिनोट करते हैं S one and S two. जो बड़ा सोलेनॉइड है वो एस वन है, छोटा सोलेनॉइड है वो एस टू है। ठीक है, आपकी टेक्स्ट बुक में छोटे सोलेनॉइड को एस वन बनाया है, बड़े सोलेनॉइड को एस टू बनाया है, तो हम वैसे ही ले लेते हैं। जो बड़ा वाला सोलेनॉइड है वो एस टू है, अंदर उसके अंदर छोटा सोलेनॉइड है वो एस टू है, दोनों कॉन्सेंट्रिक है, यानी कि दोनों का सेंटर सेम है। बड़े सोलेनॉइड का रेडियस, हम इन दोनों के रेडियस को डिनोट करते हैं आर वन are to, दोनों का लेंथ सेम है एल। तो दोनों का लेंथ सेम है लेकिन दोनों का रेडियस अलग-अलग है। अंदर वाला जो सोलेनॉइड है उसका रेडियस छोटा है, उसका रेडियस हमने लिया है आर वन, और बाहर वाले बड़े सोलेनॉइड का रेडियस हमने लिया है R two. Number of turns भी सेम नहीं है। टोटल नंबर ऑफ टर्न्स हम इसको डिनोट करेंगे एन वन, इसको डिनोट करेंगे कैपिटल एन टू। तो turns per unit length denote करेंगे small N one small N two. तो एन वन हो जाएगा total number of turns, number of turns per unit length multiplied by L, and यहां पर कैपिटल एन टू हो जाएगा small N two multiplied by L. Capital N two is the capital N one is the total number of turns of the uh, smaller solenoid and capital N two is the total number of turns of the larger solenoid. दोनों का लेंथ सेम है लेकिन दोनों में नंबर ऑफ टर्न्स इक्वल नहीं है। तो ये number of turns, radius, area, ये सब हमारे इंडक्टर, ये इंडक्टर हो गए, इंडक्टर की ज्योमेट्री को डिनोट करते हैं। अभी बच्चों थोड़ी देर पहले हमने जैसे पढ़ा था कि total flux N phi one वो करंट पर डिपेंड करता है। कैसे, चलो समझते हैं उसको। देखो, हम ये जो बड़ा वाला कॉइल है, बड़ा वाला सोलेनॉइड, उसमें करंट पास करते हैं आई टू, तो इसमें से करंट एंटर होता है आई टू। ये करंट जब सोलेनॉइड में से ट्रैवल करेगा <coughs> तो सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से फ्लक्स लिंक होगा अंदर वाले सोलेनॉइड के साथ। तो अंदर वाले सोलेनॉइड के लिए हम पूरा वैल्यू लिखेंगे N one into phi one is equal to, is proportional to current I two. ये बाहर वाले सोलेनॉइड में अगर मैंने करंट बढ़ा दिया तो अंदर वाले सोलेनॉइड के साथ जो फ्लक्स लिंक होता है वो फ्लक्स भी बढ़ जाएगा। इसलिए अंदर वाले सोलेनॉइड का flux linkage N one phi one वो बाहर वाले सोलेनॉइड के करंट पर डिपेंड करेगा। याद रखो बच्चों, हमने सोलेनॉइड में पढ़ा था कि अगर ये कोई सोलेनॉइड है और उसमें करंट पास होता है तो ऐसे मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है ना, और ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होती है जो अंदर वाले सोलेनॉइड के साथ लिंक होती है उसकी वजह से अंदर के सोलेनॉइड के साथ फ्लक्स लिंक होता है। अभी याद करो फ्लक्स का फॉर्मूला क्या था? फ्लक्स का फॉर्मूला था बी डॉट ए, और अगर दोनों के बीच में एंगल जीरो होगा तो आप इसको बी ए लिख सकते हो। बी ए कॉस थीटा होता है, थीटा की वैल्यू जीरो, सो आप सीधे सीधे बी ए लिख सकते हो। तो ये जो है उस फॉर्मूला को हम ऐसा लिख सकते हैं, एन वन, अब मैग्नेटिक फील्ड किसमें प्रोड्यूस हुआ था, तो बड़े वाले सोलेनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड था, याद रखना बच्चों उसको। तो बी टू बड़े सोलेनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड किसके साथ लिंक हुआ, अंदर वाले सोलेनॉइड के साथ लिंक हुआ। तो अंदर वाले सोलेनॉइड का cross sectional area is equal to M one two I two. M one two is called as mutual inductance of solenoid S one with respect to solenoid S two. Mutual inductance of S one with respect to S two, वो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी है। अब अगर मैं सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट करता हूं, अच्छा इसको तो मैं सीधे सीधे ऐसे भी लिख सकता था, I could have straight away written it as N one phi one is equal to M one two I two. ठीक है, अब अगर मैं इसको सब्सटीट्यूट करता हूँ, सिंप्लीफाई करता हूँ, तो मुझे क्या मिलेगा, देखो बच्चों, एन वन जो है वो हो जाएगा अपना N one multiplied by L. B two, याद करो magnetic field of a solenoid का फॉर्मूला होता है म्यू नॉट एन आई। अब ये बी टू जो है वो किस में प्रोड्यूस हुआ है, हमारे सेकेंड सोलेनॉइड, बड़ा वाला जो सोलेनॉइड था उसका मैग्नेटिक फील्ड है। तो म्यू नॉट तो जैसा था वैसा रहेगा, कांस्टेंट है। ये स्मॉल एन जो है number of turns per unit length है, वो बड़े सोलेनॉइड का number of turns per unit length है, और बड़े सोलेनॉइड का number of turns per unit length है एन टू। तो mu naught multiplied by N two multiplied by length और, uh, sorry current I. Magnetic field का फॉर्मूला है म्यू नॉट एन आई। तो आई जो है ये भी बड़े सोलेनॉइड का ही करंट लेना पड़ेगा, तो मैं आई टू लिख दूंगा multiplied by A one. A one क्या है, एरिया है किसका, ये छोटे वाले सोलेनॉइड का, तो उसका एरिया हो जाएगा pi R one square is equal to M one two I two. दोनों साइड से आप आई टू काट दो तो आपको एम वन टू क्या मिलेगा, mu naught N one N two pi R one square L. This is the formula of M one two, that is mutual inductance of solenoid 1 with respect to solenoid 2. तो सोलेनॉइड 2 में करंट पसार करने से जो सोलेनॉइड 1 में Inductance प्रोड्यूस होता है उसका ये फॉर्मूला हो गया। N one is the number of turns of smaller solenoid, N two is the number of turns of larger solenoid, R one is the radius of smaller solenoid and L is the length of coil. So number of turns, radius, length, ये सब क्या डिनोट करता है? अच्छा, पाई आर वन स्क्वायर पूरा ले लो तो हो गया एरिया। ये सब क्या डिनोट करता है? तो सोलेनॉइड की ज्योमेट्री को डिनोट करता है। तो सोलेनॉइड का Inductance जो है वो ज्योमेट्री के ऊपर डिपेंड करता है, ये याद रखो। अब दूसरा पॉसिबिलिटी लेते हैं। मान लो हमने अंदर वाले सोलेनॉइड में करंट प्रोड्यूस किया होता I one, तो बाहर वाले सोलेनॉइड में करंट इंड्यूस होगा, तो हमारा ये फॉर्मूला जो है वो चेंज हो जाएगा, N one phi two is proportional to I one. अंदर वाले सोलेनॉइड में हमने करंट प्रोड्यूस किया तो एन टू आ जाएगा यहाँ पर, सॉरी, अंदर वाले सोलेनॉइड में करंट I one produce करने की वजह से बाहर वाले सोलेनॉइड में जो करंट इंड्यूस होगा उसका हमें फॉर्मूला मिलेगा N two phi two is proportional to I one. यानी कि अंदर वाले सोलेनॉइड पे अगर मैंने करंट बढ़ा दिया तो बाहर वाले सोलेनॉइड में जो फ्लक्स लिंकेज होगा वो चेंज होगा, अंदर वाला करंट चेंज होने से बाहर वाला करंट चेंज होगा। लेकिन एक बात है बच्चों, ये अंदर वाले सोलेनॉइड में जो भी, बाहर वाले सोलेनॉइड में जो भी फ्लक्स लिंकेज होगा वो सारा का सारा अंदर के सोलेनॉइड के अंदर कन्फाइंड हो जाएगा, उसके अंदर भरा रहेगा। और इसीलिए यहाँ पर जो है मैं फाई टू की बजाय फाई वन ही लिखूंगा, क्योंकि फ्लक्स जो है वो सारा का सारा अंदर वाले सोलेनॉइड में कैद हो जाएगा, कन्फाइंड हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर इसको इक्वल टू के फॉर्म में लिख दूं तो ये हो जाएगा N two phi one is equal to M two one I one. अब अगर ये एम टू वन क्या हो जाएगा, mutual inductance of S two with respect to S one. चलो let us put the values now once again. So N two की वैल्यू हो जाएगी small N two multiplied by L, phi one होता है B one A one. B one is the magnetic field of solenoid 1 and A one is the area of solenoid 1. So B one का फॉर्मूला, अगर ये फॉर्मूला यूज करता हूं तो मुझे मिलेगा mu naught N one I one and A one is the area of the first solenoid, pi R one square is equal to M two one multiplied by I one. I one दोनों साइड से कैंसिल हो जाएगा तो एम टू वन हो जाएगा फिर से mu naught into N one into N two multiplied by pi r one square multiplied by L, so we get back the same value. That means the mutual inductance in both the cases is same. M12 is equal to M21 is equal to हम सिर्फ M लिख सकते हैं। तो याद रखो, चाहे आप बड़े कॉइल में करंट पास करो तो छोटे कॉइल का Inductance, या छोटे कॉइल में करंट पास करो तो बड़े कॉइल का Inductance सेम रहता है। इसीलिए जब भी म्यूचुअल Inductance फाइंड करने का क्वेश्चन आता है तो किसी एक कॉइल का Inductance फाइंड करो तो आपको दूसरे कॉइल का Inductance भी मिल जाएगा, दोनों सेम होता है। So that was about mutual inductance. Now students, sometimes what happens is that in the coil we introduce some material. तो अगर मैंने कोई मटेरियल इंट्रोड्यूस किया है और उसका रिलेटिव परमिएबिलिटी अगर म्यू आर होता है तो हमारा जो Inductance का फॉर्मूला हो जाएगा, म्यूचुअल Inductance का फॉर्मूला, हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को म्यू आर से मल्टीप्लाई कर देंगे। So you will have mu R multiplied by mu one into N one N two pi R one square L. That is the formula for inductance in case we introduce some material inside. So mutual inductance also depends upon the geometry of the solenoids and it also depends upon the material of the solenoid. So that was about mutual inductance. Let us go ahead further. इसी वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे आगे दूसरा topic, that is self inductance. तो बच्चों सेल्फ Inductance पर हम आगे बढ़े उससे पहले एक छोटी सी बात और समझ लो। देखो, मान लो अगर हमारे पास ये एक कॉइल है और ये दूसरा कॉइल है, ये कॉइल सी वन है, ये कॉइल सी टू है, और अगर सी वन में सी टू में मैंने करंट प्रोड्यूस किया सी आई टू, तो कॉइल सी वन के साथ जो फ्लक्स लिंकेज होगा, ये फ्लक्स लिंकेज की वैल्यू हो जाती है एन वन फाइव वन। अभी इसमें जो फ्लक्स मिलेगा हमको वो इस कॉइल सी टू का जो करंट होगा उस करंट पर डिपेंड करेगा, ये आप जानते हो। तो हम लिख सकते हैं N one phi one is proportional to I two. मैं यहां पर क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं, तो इसके आगे अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने समझाया था, दो सॉलिड सोलेनॉइड्स को लेकर एक्सप्लेन किया था, वही कंसेप्ट मैं दो कॉइल्स को लेकर एक्सप्लेन कर सकता हूं। दो कॉइल में भी हम सेम सिचुएशन को प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो एन वन फाइव वन जो है वो equal to M one two multiplied by I two हो जाएगा। अब एम वन टू लिखने के बजाय मैं सिर्फ एम लिख दूं तो भी चलेगा, क्योंकि म्यूचुअल Inductance दोनों कॉइल में एक ही जैसा होगा। अब अगर बच्चों मैं दोनों साइड डेरिवेटिव करता हूं तो मुझे यहां पर मिलेगा d by d t of N one phi one is equal to M into D I two by D T. अब ये क्या हो गया, rate of change of flux, और ये हो गया हमारा rate of change of current. तो देखो स्टूडेंट्स, हमें rate of change of flux से क्या मिलेगा? ईएमएफ इंड्यूस होगा। आपने इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला और उसका डेफिनेशन स्टडी किया है। Induced EMF is nothing else but the rate of change of flux, and this हमारे पास ये फॉर्मूला था, याद करो, induced EMF is minus d phi by d t. तो ये जो है माइनस ईएमएफ हो जाएगा, यानी कि मैं लिख सकता हूं minus epsilon is equal to M d I two by d T. That means induced EMF is equal to minus M d I two by d T. अब ये जो कॉइल वाला एक्सपेरिमेंट था, फैराडे का तीसरा एक्सपेरिमेंट, वो इससे हम समझ सकते हैं कि जैसे जैसे rate of change, rate of rate of change of current हम प्रोड्यूस करेंगे, when we change the current then EMF is induced in the first coil and it is opposite to the applied current. हमारा अप्लाइड करंट जिस डायरेक्शन में होगा उसको हमारा इंड्यूस्ड ईएमएफ अपोज करने की कोशिश करेगा, that was Lenz law. तो इसलिए ये नेगेटिव साइन आया है। तो आप यहां पर अभी आपके म्यूचुअल Inductance को ऐसे भी डिफाइन कर सकते हो, EMF upon d I two by d T. So how do you define mutual inductance? बच्चों ये डेफिनेशन टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है, लेकिन ये डेफिनेशन को समझो आप। How do you define mutual inductance? Mutual inductance is nothing else but the EMF induced per unit rate of change of current in the other coil. Mutual inductance is the EMF induced per unit rate of change of current. फिर से सुनो डेफिनेशन को ध्यान से, वीडियो को पॉज करके आप ये डेफिनेशन को लिख सकते हो। Mutual inductance is the induced EMF per unit rate of change of current. That is also one more definition of mutual inductance. Let us now go ahead with self inductance. So students, चलो आगे बढ़ते हैं, वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। सेल्फ Inductance हम स्टडी करते हैं। इसके पहले थोड़ी देर पहले हमने म्यूचुअल Inductance स्टडी किया था, लेकिन म्यूचुअल Inductance में हमने देखा था दो कॉलेनॉइड सोलेनॉइड्स होती है या दो कॉइल्स होती है। एक कॉइल में करंट होगा तो वो दूसरे कॉइल में करंट प्रोड्यूस करेगा, इंड्यूस करेगा, और करंट अगर फ्लो करता है तो उसके लिए ईएमएफ तो चाहिए ही, यानी कि वो ईएमएफ को इंड्यूस करेगा। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है बच्चों, दूसरे कॉइल के जरूरी नहीं है, कभी-कभी नहीं, ऐसा हमेशा किसी सोलेनॉइड के साथ होता है। अगर ये कोई एक सिंगल सोलेनॉइड है और ये सोलेनॉइड में से मैंने करंट फ्लो करवाया, करंट आई, तो सोलेनॉइड के अंदर आप जानते हो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। उस मैग्नेटिक फील्ड की वजह से इसके कॉइल्स के साथ फ्लक्स लिंकेज होगा और वो फ्लक्स जो है इसमें ही, उसी में फिर से करंट प्रोड्यूस करेगा। हमने करंट दिया, करंट से मैग्नेटिक फील्ड मिला, उस मैग्नेटिक फील्ड से फिर से करंट प्रोड्यूस हुआ, क्योंकि आप जानते हो मैग्नेटिक फील्ड में अगर कॉइल रखो और वो अगर मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है तो उसी के अंदर फिर से करंट प्रोड्यूस होता है।
तो इसकी वजह से, क्योंकि खुद के मैग्नेटिक फील्ड की वजह से खुद में करंट इंड्यूस होता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं सेल्फ Inductance. अब देखो बच्चों, इसके साथ जो फ्लक्स लिंकेज होता है उसको हम लिखेंगे एन फाई बी, और वो इसके करंट को प्रोपोर्शनल होता है, इसलिए आप लिख सकते हो N phi B is equal to L I, L is called as self inductance, और ये क्या है तो कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी है, ठीक है। अभी एन जो है वो टोटल नंबर ऑफ टर्न्स है। मान लो इसका लेंथ अगर एल होता तो मैं एन को लिख सकता small n multiplied by L, number of turns per unit length into total length. और फाई बी जो है, फाई का फॉर्मूला, फ्लक्स का फॉर्मूला होता है बी इंटू ए, बी का फॉर्मूला होता है म्यू नॉट एन आई, और ए को हम ए रहने देते हैं, तो ये हो जाएगा mu naught N I multiplied by A is equal to L I. तो दोनों साइड से अगर हम आई को उड़ा देते हैं तो हमें एल का फॉर्मूला मिल जाएगा, म्यू नॉट पहले लिख दूं मैं, मल्टीप्लाइड बाय एन इंटू, यहाँ पर स्मॉल एन आएगा, सॉरी, एन इंटू एन तो N square multiplied by L multiplied by A. तो ये हो गया हमारा सेल्फ Inductance का फॉर्मूला। तो ये N number of turns per unit length, L is the length of the solenoid and A is the area of cross section of the solenoid, तो वो उसके सारी ज्योमेट्री हो गई। अगर ये सोलेनॉइड के अंदर मैंने कोई दूसरा मटेरियल डाला होता तो सेल्फ Inductance का फॉर्मूला हो जाएगा mu R multiplied by mu naught into N square into L multiplied by A. Mu R is the relative permeability of the material. तो बच्चों याद रखो, सेल्फ Inductance दो चीज़ों पर डिपेंड करती है, वो सोलेनॉइड की लेंथ, उसकी एरिया, इन शॉर्ट उसकी ज्योमेट्री पर डिपेंड करता है, और अंदर जो मटेरियल होता है उसकी रिलेटिव परमिएबिलिटी पर भी डिपेंड करता है। ये हमने सेल्फ Inductance का फॉर्मूला डिराइव किया। सेल्फ Inductance को और थोड़ा आगे समझते हैं, इसी फॉर्मूला को आगे कंटिन्यू करते हैं बच्चों। देखो, अगर मैं ये फॉर्मूला ले लूं N phi B is equal to L I, और दोनों तरफ डेरिवेटिव करता हूं d by D T of N phi B is equal to L into d by D T of I, D I by D T. अब ये तो आप जानते हो कि ये हो जाएगा माइनस एप्सिलॉन, क्योंकि ई एम एफ का फॉर्मूला होता है minus N D phi by D T. ये हमने फॉर्मूला पहले पढ़ा है फैराडेज लॉ में। तो इसको मैं माइनस एप्सिलॉन लिख सकता हूँ is equal to L D I by D T, यानी कि epsilon is equal to minus L D I by D T. यानी कि ये नेगेटिव साइन ये इंडिकेट करता है कि इसमें जो करंट इंड्यूस होगा वो ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा, यानी कि इसमें इंड्यूस होने वाला करंट हम जो करंट सप्लाई करते हैं उसको अपोज करता है, और क्योंकि उसको अपोज करता है हम इसे बैक ईएमएफ भी कहते हैं। ये बच्चों हमारे इनर्शिया के जैसा हो गया।
इनर्शिया क्या होता है याद करो, ये जब भी किसी मास को आप मूव करने की कोशिश करो तो इनर्शिया उसके मोशन को अपोज करता है। उसी तरह से जब भी किसी कॉइल के अंदर, सुनो मेरी बात को ध्यान से, जब भी किसी कॉइल के अंदर हम करंट को चेंज करने की कोशिश करते हैं, D I by D T means what, rate of change of current. So in any coil when you are trying to change the current, inductance क्या करता है, उस चेंज को अपोज करता है, करंट को अपोज नहीं करता है। याद रखो, करंट के चेंज को अपोज करता है। So what does inductance do, it opposes the change in current. अगर आप करंट को बढ़ाने की कोशिश करो तो ये करंट को बढ़ाने नहीं देगा, अगर आप करंट को कम करने की कोशिश करो तो वो करंट को कम भी नहीं होने देगा। आपने काइनेमेटिक्स में इनर्शिया के बारे में स्टडी किया है। एक एग्जांपल दे दूं आपको, ग्राउंड में किसी गार्डन में क्रिकेट के पिच को लेवल करने के लिए बड़ा सा जो रोलर होता है, उस रोलर को, उसका मास बहुत ज़्यादा होता है, तो अगर आप उसको धक्का मारो तो बहुत जोर लगाना पड़ता है, क्योंकि inertia tries to oppose the change in motion, वो उसको मोशन में लाने देना नहीं चाहता है, इसलिए आपको बहुत जोर से फोर्स लगाना पड़ेगा। एक बार वो मोशन में आ गया तो काम आसान हो जाता है, लेकिन उसके बाद उसको रोकना हो तो भारी पड़ जाता है, फिर आपको बहुत जोर लगाना पड़ेगा तब वो रुकेगा, इसलिए उसको रोकना भी भारी हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। यानी कि अब वो उसको रोकने भी देना नहीं चाहता है। इनर्शिया वही होता है, it opposes the change in motion. अगर आप उसको मोशन में लाने, लाने की कोशिश करो तो वो मोशन में नहीं आने देगा, एक बार मोशन में आ गया तो रोकने की कोशिश करो तो वो रोकने नहीं देगा। उसी तरह से यहां पर आप करंट को बढ़ाने की कोशिश करो तो ये उसके करंट के ग्रोथ को अपोज करेगा। आप करंट को डिक्रीज करने की कोशिश करो तो करंट को डिक्रीज नहीं होने देगा, उसको भी अपोज करेगा। यही हो गया बैक ईएमएफ। अब देखो बच्चों, अगर मुझे इसमें से करंट फ्लो करवाना है सोलेनॉइड में से, तो Inductance मेरे उस करंट को अपोज करने की कोशिश करता है, करंट को नहीं, चेंज इन करंट को। तो मुझे करंट को चेंज करना होगा तो मुझे कुछ वर्क करना पड़ेगा। तो वो जो वर्क है, rate of work done can be given by can be given by dW by dt is equal to modulus of epsilon multiplied by I. ये कैसे आया, तो आपको थोड़ा मैं अलग तरीके से समझाऊं। Epsilon EMF is the work done per unit charge. तो एप्सिलॉन जो होता है dW by dQ होता है, और हमारा जो करंट होता है वो होता है dQ by dt। तो आप इसको dW by dt consider कर सकते हो। तो एप्सिलॉन इंटू आई जो होगा Epsilon is dW by dQ, work done per unit charge, and I is rate of flow of charge. So epsilon into I can be written as dW by dt. So students, the rate of work done can be written as epsilon into I. मैंने मॉड्यूलस इसलिए लिखा है कि मैं ये नेगेटिव साइन को अवॉइड कर सकता हूँ। अब अगर मैं एप्सिलॉन, मॉड्यूलस ऑफ एप्सिलॉन की ये वैल्यू यहाँ पर सब्सटीट्यूट कर दूं तो मुझे मिलेगा dW by dt is equal to, modulus है इसलिए मैं नेगेटिव साइन को निकाल देंगे, L di by dt multiplied by I। ठीक है, अब अगर हम दोनों साइड से ये नीचे से dt हटा देते हैं तो हमको क्या मिलता है, dW is equal to L I di। दोनों साइड अगर आप इंटीग्रेशन करते हो तो आपको मिलेगा integral of dW is equal to L को बाहर निकाल दो, integral of I di, current changes from 0 to I, so work done also increases from 0 to W, so W is equal to L I square by 2, यानी आप इसको हाफ एल आई स्क्वायर लिख सकते हो। ये हमारे काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मूला जैसा हो गया। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है half M omega, sorry M V square. तो एम जो है वो मास है और यहाँ पर वो Inductance को डिनोट करता है। जितना मास ज़्यादा होगा उतना ही इनर्शिया ज़्यादा होगा। V velocity है, इसलिए वेलोसिटी बढ़ाने में उतना ही ऑपोजिशन लगेगा। उसी तरह से जितना करंट ज़्यादा होगा उतना, या जितना Inductance ज़्यादा होगा उतना करंट के चेंज को ऑपोजिशन ज़्यादा होगा, यानी बैक ईएमएफ ज़्यादा होगा। तो ये जो है अपना वर्क डन का फॉर्मूला काइनेटिक एनर्जी को रिजेंबल करता है। तो बच्चों याद रखो, जब इंडक्टर में से करंट फ्लो होता है तो उस करंट को चेंज करने के लिए हमें वर्क करना पड़ता है और वो वर्क इस इंडक्टर के अंदर मैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है। इस तरह से इंडक्टर कैपेसिटर के जैसा हो गया। कैपेसिटर के अंदर जो एनर्जी होती है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होती है और इंडक्टर के अंदर जो एनर्जी होती है वो मैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होती है और मैग्नेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है half L I square. So that was about self inductance. Let us go ahead further. Students चलो एक जनरल केस को डिस्कस कर देते हैं। देखो हमारे पास दो कॉइल्स है, कॉइल 1 एंड कॉइल 2। अभी कॉइल 2 में अगर मैं करंट I to produce करता हूं तो उसके वजह से कॉइल 1 में फ्लक्स प्रोड्यूस होगा और कॉइल 1 के साथ जो फ्लक्स लिंक होता है उसको मैं डिनोट कर दूं एन वन फाइव वन, तो वो इसको M one two multiplied by I two ऐसे लिख सकते हैं। M one two is the mutual inductance in 1 because of coil 2। ठीक है, अब उस इस म्यूचुअल Inductance की वजह से इसमें भी करंट प्रोड्यूस हो जाएगा बच्चों।
और ये जो करंट होगा, मान लो ये करंट I one है, तो ये करंट फिर से क्या करेगा, इसी कॉइल के अंदर खुद के अंदर वापस इंडक्शन प्रोड्यूस करेगा। तो दूसरा इंडक्शन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ, इसके करंट के खुद के इंडक्शन, खुद के करंट की वजह से उसके अपने आप के अंदर जो इंडक्शन प्रोड्यूस होता है उसको हम लिख सकते हैं M one one multiplied by I one. तो इस तरह से ये जो फर्स्ट वाला कॉइल है उसका टोटल फ्लक्स मैं ऐसे लिख सकता हूँ M one one I one plus M one two I two. अभी M one one I one जो है उसको आप कैसे लिख सकते हो, ये बेसिकली होता है क्या, तो, आ, आ, सेल्फ Inductance होता है। अगर हम दोनों साइड डेरिवेटिव कर देते हैं तो हमको मिलेगा d by d t of N one phi one is equal to M one one d by d t of I one plus M one two d by d t of I two. अब बच्चों देखो, ये जो एम वन वन है वो तो सेल्फ Inductance है, तो उसको मैं फर्स्ट वाले कॉइल का सेल्फ Inductance भी लिख सकता हूँ, और ये हो गया हमारा minus epsilon is equal to, ये हो गया, इसको मैं एल वन लिख सकता हूँ into D I one by D T plus ये हो जाएगा M one two into D I two by D T. So I can write epsilon is equal to minus L one D I one by D T minus M one two D I two by D T. तो इस कॉइल में, फर्स्ट वाली कॉइल में, ये कॉइल में जब मैंने करंट आई टू प्रोड्यूस किया तो फर्स्ट वाली कॉइल में जो ई एम एफ प्रोड्यूस होगा वो खुद के सेल्फ Inductance भी डिपेंड करेगा और इस कॉइल के म्यूचुअल Inductance पर भी डिपेंड करेगा और दोनों के करंट्स पर भी डिपेंड करेगा। So that was all about inductance students. There will be many problems, questions based on this in NEET and J E E. Inductance is an important topic and it has got a lot of applications in the next chapter, that is AC also. So see the video properly and try to understand every concept of this topic. That's all for this video. In the next video, we will go ahead with the last topic of this chapter, that is the theory, and then we will solve the numericals and finish the chapter. See you soon in the next video.